असलाम लेकुम एबरिवन मैं आसीफ रजार इस वीडियो में आपको बताने वालो है कि डोक्टर जाकर ने क्या खूब बयान दिया मुस्कान के हिजाब को लेकर वीडियो को लास्ट तक जिरूर देखे चलिए वीडियो को सुरू करते हैं मैं जब गई वह बहुत ख्राउड था बॉइस का बहुत ख्राउड था वो मुझे अलाउड ही नहीं कर रहे थे अंदर जाने के लिए बोले बुर्खा काड के तुम अंदर जाना है या तो तुम्हें कॉलेज में एंट्री नहीं है अच्छा, आप वह बटाएगे करते हैं वेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे मैं बिकाम अर्या हुर歌 मुस्ता यह कर दिया है गुकॉम कर रही हुर। बिकाम सेक्ट स्केंड यहर में तो इन एक लोगॹ। आप बुर्खा पहन के बुर्खा बाहर से काड़ के अंदर जाते हैं वलकि प्रिंशिपल को भी कुछ तकलीफ नहीं है प्रिंशिपल भी हमें कुछ नहीं बोला यह लोग खड़के ऐसे तवाशा कर रहें से उदर कि पुर्ण जो उतारा मैंने तो मुलाना साब नहीं का जा एक तो हैा करो मैंने बहें कह दिया हया तो मांगों में परिदा अपनी अखों में चरलो मियाह मैं च्या पर्दा करूं शाया लान की जो आयत इनोंने पढ़ी है वो गलत पोड़ की है आप सही बताते है आप सही मैं तब ही निए भूजाब और बुर्दे बूरे बुरु इस जिस्से को डख लेना वाजब है यह इस वाजब है और शरीप में पड़ा जो है पूरे जिस्म का है, तवाजब करते हुए इस्छाइए जनता को कहा लिखाये जनता को लिखाये जिए अग्जा भूर्दे वाजब ह अब परता है जो आप हीजाब है किया ये मुस्लिम आइडेंटिटी का कोई मेंडेटरी पहलू है क्या हिजाब पहने से ही वो मुस्लिम होने का सबूत हिजाब है ऐसा कहीं लिखा गया है खवातीन के हिजाब के बारे में थिकर करते है अपने तकरीर में अल् ख़वातीन अपनी निञाब नीचे करो एक बार एक मुसल्मान था एक मुस्लिम लड़का जो लड़की को देखके बहुत देर तो घूर रहा था मैंने कहा भाई साब क्या कर रहे गलत है उसने कहा हमारे रसूल ने कहा कि पहली नजर माफ है दूसरी अहराम है मैंने एक नजर भी मुकमल नहीं की अब तक उसका मतलब यह नहीं कि आप दस मिनिट बिना पलकाए जपकाए लड़की को देखो घूरो और काओ के नजरी पूरी नहीं हुई अल्ला कर रसूल क्या कहना चाते थे अल्ला कर रसूल यह कहना चाते थे कि अगर गलती से आप कोई लड़की को देखते है तो दुबारा मत देखो ताके आप उसकी जीनत को देखके एश करो उसके बाद फौरण ले खैक पुरान मजजिद ने सुरे नूर में सुरान अबर चाओबी दात नमर एक्तिस में कहा गया मुमिनात से पौमिन आउड़तों से आप नज़र नीचे करो और अपनी इफाज़त करो और अपना पलो सिर का पलो च्छाती पे ढाको और उस जीनत की नमाईश मत करो सिर्फ जो आम तोर पे दिखी जाती है जो आप भीज़ाब को दर रिलाक्स कर सकते सिर्फ अपने शोर के साथ वालिद के साथ बेटे के साथ और एक लिस्ट है बड़ी लिस्ट है जो करीब रिष्टेदा जिससे आप शादी नहीं कर सकते जो आपके महरम है इनके लावा सब लोग के सामने आपको हिजाब करना चाहिए आम तोर पे हिजाब के उसूल 6 है जो कुरान और हदीश से हमें मिलते है पहला असूल एक्स्टेंट कौन सा हिस्टा जिस्टा जिसम का ढखावना चाहिए आदमी के लिए नाज से लेके गुटने तक कम असकम और और अवरत के लिए सारा जिसम सिर्फ चेरा और हाथ थिली तक देख सकता है इसके इलावा सारा जिसम ढखावना चाहिए दूसरी शर्त कपड़े इतने चुस्टने होना चाहिए जिससे आपको फिगर नज़रा सके तीसरी शर्त कपड़े ख़फीफ पतले नहीं होना चाहिए टांस्प़रिन जिसके थुरुफ देख सके चपड़े इतने भडके लिए नहीं होना चाहिए जिसने दूसरा जिन्स बतास्फिर हो पंच़वी शर्त कपड़े दूसरे जिन्स किपने होना चाहिए और अरत मर्द के कपड़े नहीं पेनना चाहिए और च्छटी शर्थ कपड़े दुसरे मजाहिब की निशानी नहीं होना चाहिए इच्छे शर्थ है और अल्द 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 फर्माते हैं सुरह आजाब में सुरा नमर 33 आयत नमर 69 में के रसूल कह दो अपने बीवियों से अपने बेटियों से और मुमिन आउरतों से के जब भी वो भार जाए वो जिल्बाब पेने ताके लोग उसे पैचान सके और लोग उन्हें न च्छेडे कुरान में लिखा गया है के अल्ला ताला ने हिजाब फर्माया है खावातीन के लिए जिल्बाब जिल्बाब मतलब एक ओवर कोट ताके लोग उन्हें पैचान सके और उन्हें न च्छेडे मैं आपको सवाल पुछना चाता हूँ अगर दो बेहने तो जक्सा है टुिन्स है जुणवा बेहने जक्सा दिखती है दोनों खुबसूरत है जक्सा खुबसूरत है जुणवा है और दोनों अगर बंबई की सड़क पे चल रहे मिसाल के तोर पे पेडर रोट के उपर और एक बेहन पेंटी इस्लाम एक हिजाब सारा शरी ढखा हुआ सर्फ चेरा और हाथ हसली तक दिख रहे है और दूसरी बेहन पेंटी है वेस्टन क्लोज मिनी शॉट स्कट और शॉट मिनी और दोनों बेहने चल रहे पेडर रोट के उपर और कोने पे एक लफंगा ठेर रहा है कोई लड़की को छेड़ने के लिए मैं आप से पुछना चाहता हूँ कुछ सी लड़की को छेड़ेंगा कुछ सी बेहन को छेड़ेंगा वो बेहन जो इसलामिक गिजा पेंट रही है कि वो बेहन जो वेस्टन क्लोज पेंट रही है वेस्टन क्लोज मगरिबी लिबास आसान सवाल आसान जवाब इसलिए अल्लाओ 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 फर्माते है कि अल्लाओ ने काया खवातिन से कि अपने आपको ढखो ताकि लोग पैचान सके और लोग आपको न च्छेडे उसके बाद इसलामिक शरीयत में अगर कोई आदमी कोई औरत का बलात कार करता है जिना बिल्जब करता है इसलाम में उसकी सजाए मौत गैर मुस्मान कहेंगे सजाए मौत आज की तारिक में 21 सदी में इसलाम एक जालम मजब है बेदर्द मजब है लेकिन मैं जब यह सवाल पूछता हूँ गैर मुस्मानों से और हजारों गेर मुसल्मानों से पूछ चुका हूँ कि अगर अल्ला ना करे, खुदा ना करे अगर कोई आपकी वालदा के साथ बलातकार करता है जना बिलजब करता है और अगर उस बलातकार करने वाले आदमी को आपके सामने लिया जाता है और आपको जज़ बनाया जाता है तो मैं पूछना चाहता हूँ आप उसे क्या सजा देंगे सव फीसद गैर मुसल्मानों ने कहा हम उसे देंगे सजा ए मौत कुछ गैर मुसल्मानों ने कहा मैं तो उसे तॉपा तॉपा के मारूँगा तो ये डोगले पना क्यूँ आपके वालदा को कोई रेप करता है बलातकर करता है आप कहते सजाए मौत दूसरे किसी वालदा का रेप होता है बलातकर होता है आप कहते सजाए मौत एकदम खतरनाक सजा है क्यूँ डोगले पना क्यूँ आप जानते हैं कि आज की तारिक में हम समझते हैं कि USA सबसे तालीम याफ़ता मुल्क है सबसे तरक्की याफ़ता मुल्क है आप जानते हैं कि USA में रेप बड़ी तादाद में होता है according to FBI statistics of 1990 FBI statistics सन 1990 में कहते हैं statistics कि हर रोज 1756 रेप हो चुके है अगर 1996 की statistics के हिसाब से Natural Crime Investigation Bureau के हिसाब से US Department of Justice वो statistics कहती है कि हर रोज 2713 बलातकार हुए on average in USA 1990 में 1756 1996 में 2713 हो सकता है USA के लोग जरा मदब बन गया अभी 2008 की statistics कहती है Investigation Crime Victimization Bureau reported एक लाग पच्चीस हजार नोसो दस सब रिपोर्ट ने होते 1990 में रिपोर्ट इस सोला फिसाद अगर Multiply करेंगे वो भी तादाद हो जाती है हर रोज 2000 से ज्यादा रिप American Statistic कहती है हर 32 सेकंड हर 32 सेकंड में एक बलातकार एक रिप हो रहा है USA में मैं तक्रीड दो घंटे से कर रहा हूँ इस दो घंटे में 200 से ज्यादा रिप हो चुके हैंगे USA में मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि अगर हम इस्लामिक शरियत USA में नाफिस करे हर मर्द कोई लड़की को देखता है उसे नज़र नीचे करना चाहिए हर खवातीन हिजाब में हो सारा जिसम ढखा होना चाहिए सिर्फ चेरा या हाथ दिख सकता है उसके बाद अगर कोई मर्द कोई आउरत का बलातकार करता है रेप करता है सजा मौत मैं पूछना चाहता हूँ कि USA में रेप की तादाद बलातकार की तादाद बढ़ेंगी वही के वही रहेंगी या घटेंगी घटेंगी आप इसलामिक शरियत नाफिस करो फवरान रिजर्ट इसलिए सारे दुनिया में अगर कोई देश है अगर कोई मुलक है जहां सबसे कम रेप है बलातकार है वह साथियरे बिया आप इसलाम की शरियत को नाफिस करो फवरान रिजर्ट मिलेंगा इसलिए मैं कहता हूँ कि इसलाम अच्छी बाते करने के इलावा एक ऐसा तरीका आपको दिखाता है जिससे आप वो अच्छी बात माशरे में काइम कर सको इसलिए इसलाम ये दिनलहक है हक का मजब है अच्छी बाते करने के इलावा आपको तरीका बताता है किस तरीके से आप अच्छी बात को अमल में ला सके जिस तरीके से आखरी हफ़ते सनीचर में मैंने कहा था एक तक्रीर आलमी भाईचारा इसलाम में दिखाया जाता है किस तरीके से बाईचारा अमल में ला सके रोज इसलिए मैं कहता हूँ कि इसलाम एक वाहिद मजब है अगर कोई मजब सही है अगर कोई मजब सही है اللہ के नज़र वो सिर्फ इसलाम है अपनी खायश अल्ला के इसाप से चलना